Hey guys welcome back to my channel. मैं हूं आयशा और आप देख रहे हैं Self Loved Ayesha। तो गाइस आज मैं आपके सामने एक टेक्निक शेयर करने वाली हूं जिसको यूज़ करके आप अपने फेस को अच्छा कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे मैं आपको ब्लेंडर और Brushes दिखा रही हूँ और बात फेस की कर रही हूँ, तो जी गाइस ये बात सच है। अगर आपका beauty blender और Brushes क्लीन ना रहा तो आपके फेस पर पिंपल्स और एक्ने जो है वो एक्टिव हो सकते हैं, वो आ सकते हैं। क्योंकि गाइस हम लोग अपनी स्किन पर बार ब्रश बार बार एक ही टाइप का ब्रश और beauty blender यूज़ कर लेते हैं, जिसकी वजह से हमारे स्किन पे बैक्टीरिया बिल्डअप कर लेती है। तो इसको टाइमली क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप इसे क्लीन नहीं करेंगे तो ये फंगस जो है उसमें ब्लेंडर में और Brushes में आ जाता है और जब उसे स्किन में अप्लाई करते हैं तो वहाँ से वो बैक्टीरिया बिल्डअप कर देती है। तो गाइस देखिए, इसके लिए मैंने एक बोल पे वाटर ले लिया है। पानी जो आप क्लीन रखिए, नॉर्मल टैप वाटर आप ले सकती हैं। उसके बाद आप कोई भी शैम्पू, जी हाँ गाइस शैम्पू या फिर आप हैंड वॉश, ये दो आप यूज़ कर सकते हैं। लिक्विड बेस, कोई भी लिक्विड चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं इस ब्रश को और beauty blender को वॉश करने के लिए। क्योंकि गाइस अगर आप सोप यूज़ करते हैं तो उसके कुछ पार्टिकल्स ब्रश और ब्लेंडर में रह जाते हैं, इसलिए आप लिक्विड चीज़ का यूज़ करें ताकि आपके Brushes और आपके ब्लेंडर प्रॉपरली क्लीन हो सके। तो इसको अच्छे से आपको पानी में डिप करके रख देने का है। जितने भी Brushes है आपके पास या ब्लेंडर से, अगर आप वन टाइम इसको क्लीन करना चाहते हो, एक ही बार में, बार बार क्लीन नहीं करना है, या आपके पास टाइम की बचत नहीं है, अगर आप हॉस्टल में रहते हो या फिर आप वर्किंग वुमेन हो, तो आप इस तरह सबको एक साथ ही वॉश कर सकते हैं। आपको अलग-अलग से वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। तो सबको आप शैम्पू वाले वाटर में डिप करके रख दीजिए। फिफ्टीन मिनट्स इनफ है, टेन मिनट्स में भी आप इसको हटा सकते हैं, लेकिन अगर आप फिफ्टीन मिनट्स करते हैं तो ज़्यादा क्लीन होता है आपका ब्रश। तो देखिए गाइस पानी कितना गंदा हो गया है, कितना डर्टी, इसमें जितना गंदगी था, जितना डर्ट था, सब वाटर में आ चुका है। तो इसको आप अच्छे से स्क्वीज़ करके चेक कर लें कि आपका ब्लेंडर क्लीन हुआ या नहीं हुआ। देखिए गाइस यहाँ मैं चेक कर रही हूँ और मेरा ब्लेंडर क्लीन हो चुका है, या आपको समझ में आ जाएगा जब आप खुद से क्लीन करेंगे। और उसी तरह आप एक ब्रश को भी आप चेक कर लें कि वो भी क्लीन हुआ या नहीं हुआ। तो इस तरह से मैंने ब्रश को और ब्लेंडर को अच्छे से प्रॉपरली स्क्वीज़ कर कर के चेक कर लिया है कि वो क्लीन हुआ या नहीं हुआ। इसके बाद गाइज़ आप इसको टैप वाटर में अच्छे से क्लीन कर लें, या फिर आप चाहें तो बोल में वाटर ले लेके अच्छे से इसको साफ़ कर लें। और लगभग तीन से चार वाटर से आपको अच्छे से इसको धोना है जब तक कि इसका सारा झाग ना निकल जाए। क्योंकि अगर इसमें झाग रह गया या फिर आपने नॉर्मली वन ही वाटर से इसको वॉश कर लिया तो ये प्रॉपर क्लीन नहीं हो पाएगा और आपको इसका धोकर कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसको अच्छे से एक एक ब्लेंडर, एक एक Brushes को अगर आप सबको साथ में धोना चाहते हैं तो सबको आपको एक एक करके इंडिविजुअली टाइम देना पड़ेगा। तो देखिए गाइस कुछ कुछ स्टेन ऐसा होता है ब्लेंडर में जो रिमूव नहीं होता है। जैसे मैंने अभी आपको दिखाया, ये मैंने लिपस्टिक लगा लिया था, मैंने ट्राई किया था एक हैक जिस जो मैंने इंस्टाग्राम में देखा था, मैंने लिपस्टिक से ब्लश लगाया था और वो भी ट्रांसफ़र प्रूफ लिपस्टिक से। तो इस वजह से जो वो जो स्टेन है वो मेरे ब्लेंडर पर रह गया।
और वो क्लीन नहीं हुआ। तो कोई बात नहीं गाइज़, हमें वो स्टेन क्लियर नहीं करना था, हमें बैक्टीरिया जो बिल्डअप होता है, जो गंदगी आ जाती है, मुझे वो क्लीन करना था। तो देखिए गाइज़, यहाँ मैंने बहुत ही अच्छा से अपना Brushes और अपना ब्लेंडर को वॉश कर लिया और मैं स्क्वीज़ करके भी दिखा रही हूँ कि इसमें कोई भी तरह का आपको फोम नहीं नज़र आ रहा है। देखिए जो जो आपका जो दाग होता है वो दाग तो आपका रहेगा, लेकिन यहाँ मुझे दाग क्लियर नहीं करना है, क्योंकि गाइज़ हम लोग मिडिल क्लास लोग बार बार ब्लेंडर या Brushes नहीं ख़रीदते हैं। हम लोग वन टाइम ख़रीदते हैं, उसको हम लोग दो महीना, तीन महीना या छः महीना मैक्सिमम हम लोग यूज़ करते हैं। तो इस तरह अगर कोई स्टेन रह जाता है तो उसको आप रहने दीजिए, लेकिन आप उसमें बैक्टीरिया बिल्डअप होने ना दें। इसी तरह गाइज़ मैंने एक कॉटन टी शर्ट ले लिया जो मेरे हस्बैंड का था, उसको मैंने अच्छे से बिछा लिया और उसमें अपने ब्रश को पोंछ लिया। उसके बाद गाइज़ आप ब्रश को वैसे ही रहने दें या आप ब्रश होल्डर में उसको डालकर उसको बारह घंटे या फिर पाँच घंटे छः घंटे, रात को अगर आप वॉश कर रहे हैं तो ओवरनाइट आप रहने दें। तो देखिए गाइज़ मैं इसी तरह अपने ब्रश को वॉश करती हूँ। अगर आप मेकअप आर्टिस्ट है तो आपको तो पता ही होगा कि कितने दिनों में ब्रश वॉशेस करना चाहिए, लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो आपको नहीं पता होगा। अगर आप ब्रश का रोज़ इस्तेमाल करते हैं तो हफ्ते में एक बार ज़रूर धोएं, और अगर आपका इस्तेमाल बहुत कम होता है तो आप महीने में भी एक बार धो सकते हैं। तो गाइज़ ये मेरी क्लाइंट है जिसको मैंने मेकअप किया था और ये वैसे भी बहुत प्यारी थी, इनको कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। गाइज़ इसका आइज़ मेकअप आप देख सकती हैं, बहुत ही अच्छा हुआ था। मेरे पास इसका फुल शूट नहीं आया, ये मैंने अपने मोबाइल से ही रिकॉर्ड किया था, क्योंकि जब मैंने रिकॉर्ड किया था तो उस वक्त वहाँ फ़ोटोग्राफ़र नहीं आए थे, जो मुझे इसका ओरिजिनल क्लिप नहीं मिला है। तो मेरे पास जो क्लिप था मैं उसी को ऐड कर दे रही हूँ। तो गाइज़ मैं अगर आप मुझे मेरे वीडियो को देखना चाहते हैं तो मुझे फॉलो ज़रूर।